बड़े अच्छे लगते हो ये धरती ये नदिया ये रहनार तुम् बड़े तो अभी मैं आपको बूल रहा था वहीं खड़ाओ के व्लॉग बनाया और किदर नहीं वेडिटिंग वेडिनिंग कुछ आता नहीं है इधर जाओ उदर जाओ ये सब ठीक से दीकने रहा है इसको पीछे के से करने का मिर भी नहीं मालूम इसमें कुछ समझ नहीं रह में का इसको उडिया में तो पोखरी बोलते इसको हिंदी में तलाब पकड़के समझ जाओ ठीक है ये रोड़षाड जाने का रस्ता है यहाँ से निकल जाए आप लोग किला भी नहीं है इसकी बहुत बेकार पानी है लाँगा तो मैं अब भी सीधा इधर रोड़षाड में जाओंगा भी ताल का जाड़ देखो कितना मस्त दिख रहे और उसके सामने वाले ताल का जाड़े और यह थी ताल का जाड़े ठीक है अभी देखते बहुत सारे पेड़ पोद हैं यहां पर अच्छे है और गाउं में ऐसे तो रहने में लेकिन पस थोड़ा प्राब्लम होता है यहां पर जो लड़िकिया रहती है में मॉडलिंग विद्लिंग करते हैं उन लोग रहने पाएंगे कि काले पड़ जाएंगे पहले भी मैंने बहुत बार बोले तो दढ़के लोग के लिए तो कोई समस्या नहीं है जिसको मतलब फेस में ध्यान नहीं देना है यहां से साइस से पहाड बहुत क्लियरली दिख रह हो तो मतलब में को फिर से इसको करना पड़ रहा है कि फिर से उसको करना पड़ रहा है तो प्रॉब्लम हो जाएगा यहां से लोग उतरते यह पथर दिख रहा है वहां पर उतर के लोग नहाते हैं और जो बातरूम जाके आते हैं मतलब मतलब सोच करके आते तो यहां पर द की पहार बिखता रहेगा कि पता नहीं में आपको दिखा देखंग dónde से दिखता रहNEगा आपको पहार ढोको फोड़ा देखो फिय्ट का का झानीख यह यह रोड裡 हे आप को दिखा दिया में ने रोड झाल झाल